नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं Kailash और आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि HDFC bank swipe machine का मंथली Rent या चार्ज कितने रुपए पड़ता है। So HDFC bank swipe machine का मंथली चार्ज हर एरिया या हर स्टेट का अलग अलग चार्ज पड़ता है, लेकिन जो हमारा चार्ज लग रहा था HDFC bank का स्वाइप मशीन का वो था 500 से 700 रुपये के बीच में। कभी वो चार्ज लगाते थे हर महीने 500 रुपये, कभी साढ़े पाँच सौ रुपये, कभी 600 रुपये, कभी 720 रुपये, ये चार्ज हमारा स्वाइप मशीन का पड़ता था। लेकिन उसमें जो पैसा हमारा कटता था उसमें में से 500 साढ़े पाँच सौ रुपये हमारे वापस आ जाते थे, क्योंकि जब हमने HDFC bank का स्वाइप मशीन अपने दुकान पे लगवाया था उस समय बैंक की तरफ से एक क्यूआर कोड दिया गया था स्वाइप मशीन का, जिसमें कहा गया था कि सर इस क्यूआर कोड पे आप अगर मंथली में एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन कर लेते हैं, यानी एक लाख रुपए इस क्यूआर कोड पे आप लेते हैं, तो आपका जो स्वाइप मशीन का चार्ज है ये वापस आ जाएगा तीन महीने के बाद में। तो ये तीन महीने के बाद में हमारा चार्ज वापस आता था, ऐसा नहीं था कि नहीं आता था, पैसा वापस आता था, लेकिन जो जितना चार्ज कटता था उसमें में से मान के चलिए सत्तर से अस्सी रुपये कम आते थे। जैसे कि साढ़े पाँच सौ रुपये हमारे चार्ज लगे तो उसमें वैसे मान लीजिए अस्सी रुपये उन्होंने काट दिया तो कितना आएगा उसमें चार सौ सत्तर रुपये। अगर सात सात सौ रुपये का चार्ज लगाया, कोई फिक्स चार्ज नहीं रहता था। ये हम भी नहीं जान पाए कि कितना चार्ज लगा रहे हैं, कभी साढ़े पाँच सौ, कभी छः सौ, कभी सात सौ, ऐसा ही चार्ज स्वाइप मशीन का लगता है। तो ये चार्ज जो है हो सकता है कि हर एरिया या हर स्टेट का अलग अलग चार्ज हो, लेकिन जो हमारा चार्ज लगता था वो हम आपको बता रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि HDFC bank swipe machine debit card से रुपये निकालने पे कितने रुपये चार्ज लगाया जाता है। तो डेबिट कार्ड जो होते हैं छः प्रकार के डेबिट कार्ड होते हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। इनमें से रूपा डेबिट कार्ड को छोड़ के बाकी जितने भी कार्ड हैं इन सारे कार्ड पे आप स्वाइप मशीन द्वारा HDFC bank के स्वाइप मशीन द्वारा अगर रुपये निकालेंगे तो उसमें आपका चार्ज जरूर लगेगा। किसी डेबिट कार्ड पे जीरो पॉइंट बीस परसेंट चार्ज है, किसी पे जीरो पॉइंट साठ परसेंट का चार्ज लगेगा और किसी पे वन पॉइंट पैंसठ परसेंट और वन पॉइंट पैंतालीस परसेंट का चार्ज लगेगा। यानी कि अगर दस हज़ार रुपये आपका ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपका एक सौ पैंतालीस से एक सौ पैंसठ रुपये का चार्ज लगेगा। नंबर तीन पे हम बात करते हैं कि H D F C swipe machine को अगर आप डीएक्टिवेट करवाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने पहले से भी एक वीडियो बना रखा है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहां पे आप जाकर देख सकते हैं। अगर आप इसे डीएक्टिवेट कराना चाहते हैं या बंद करवाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखकर और अपना जो स्वाइप मशीन है उसे आप बंद करवा सकते हैं। बैंक के तरफ से जो भी आपको चीज़ दी जाएगी, चाहे वो साउंड बॉक्स हो या स्वाइप मशीन हो, तो उसका Rent आपको ज़रूर पड़ेगा। ये नहीं है कि आपको फ्री में दिया जाएगा भाई, उसमें भी सिम लगती है, उसका भी रिचार्ज होता होगा। जो आपके पास स्वाइप मशीन है उसमें आप देख लीजिए, हो सकता है उसमें सिम लगी हो, बिना सिम के वो चलेगा ही नहीं, तो उसका भी रिचार्ज होता है। तो चार्ज तो बैंक वाले आपसे लेंगे ही, लेकिन आप अगर इस क्यूआर कोड पे आप पेमेंट कर लेते हैं एक लाख रुपए का महीने में, तो ये स्वाइप मशीन आपके लिए फ्री है। फ्री नहीं कह सकते हैं, कुछ चार्ज तो आपको देना पड़ेगा। जैसे कि इस पाँच सौ रुपये आपका चार्ज लगा है तो वो तीन महीने के बाद में आपके अकाउंट में वापस आएगा। जब आप इस क्यूआर कोड पे एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन हर मंथ करते रहेंगे तो हर तीन महीने पे आपका पैसा वापस आता रहेगा।